हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Amol Kasar आपके साथ जुड़ चुका हूं। दोस्तों ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो CA foundation करना चाहते हैं और अभी इलेवेंथ Commerce में है। तो ये वीडियो उन सबके साथ शेयर कीजिए जो इलेवेंथ में है और अभी सीए करना चाहते हैं और उनके कंफ्यूजन है, सर इतना जल्दी शुरू करें क्या, आ, कैसे हमारा जर्नी रहेगा, एग्जाम कब होगा। जैसे बहुत सारे बच्चों को पता है 2024 में उनका 12th का एग्जाम जो अभी फिलहाल इलेवेंथ में है और उसके बाद सीए एग्जाम भी होगा। बहुत सारी बातें मैं डिटेल शेयर करूंगा। पहले मेरे बारे में अगर बता दूं, जो बच्चे न्यू हैं मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो 11 साल से मैं टीचिंग फील्ड में हूँ। यूट्यूब चैनल पे आप देख सकते हो 62,000 से ज्यादा बच्चे ऑल ओवर महाराष्ट्र हमसे जुड़ चुके हैं। नासिक में हमारा क्लास है कॉलेज रोड पे, बीवाई के कॉलेज के पास, वुडलैंड शोरूम के ऊपर। और ऑल ओवर इंडिया रैंकर दो हम अब तक ला चुके हैं हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से, जिन बच्चों ने पढ़ा हुआ था। तो बहुत बड़ी हमारी जर्नी है। इस बार पिछले रिजल्ट में बहुत सारे कॉलेजेस में first student K T H M eleven standard का हमारा स्टूडेंट फर्स्ट आया था। तो सर बहुत बातें हैं, लेकिन अब मैं आपको आपके मतलब की बात बताने जा रहा हूं। That is eleventh plus CA करना है सर हमें, और आप हमें कुछ बातें बता सकते हो ताकि हमें इस जर्नी में हेल्प हो। पहले तो मैं आपको ये बता दूं दोस्तों कि आप अभी दिसंबर मंथ में हो जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, और आपका इलेवेंथ स्टैंडर्ड का एग्जाम करीब करीब मार्च और अप्रैल में आएगा 2023 में। तो आप देखते जाइए जर्नी, मैंने पूरा टाइम फ्रेम बना के रखा हुआ है आपके सामने। जब आपका जून में और जून, यहाँ पे आपका CA foundation का एग्जाम है, अगर आप 12वीं के बाद देना चाहते हो तो ये जर्नी कैसे जाएगा मैं सब चीजें इन डिटेल बताऊंगा आपको। अगर मैं बात करूं तो आपके पास अभी भी कम से कम 15 से 16 महीने हैं। बट एक इंपॉर्टेंट बात जो आपने बहुत ध्यान रखनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे क्लासेस वाले कह रहे हैं कि चलो शुरू कर लेते हैं, बहुत सारी फीस वन टाइम पे कर दीजिए। पहली बात तो इतना बहुत ज्यादा फीस भी पेड करना क्या वैलिड है, ये सोचिए। दूसरी बात, आप लोगों का जो कोर्स है जो मई 23 में अटेम्प्ट होने वाला है, इसके बाद आपका सिलेबस चेंज है। सिलेबस चेंज मतलब क्या, इस अटेम्प्ट के लिए आपके जो चार सब्जेक्ट है उसमें आप लोगों को, क्योंकि कुछ बच्चे ऑनलाइन भी देख रहे हैं तो ऐसा ना हो कि वो गलत चीजें देख ले। लॉ के साथ एक सब्जेक्ट है that is B C R, और इकोनॉमिक्स के साथ एक सब्जेक्ट आता है that is B C K. अब अमेंडमेंट न्यू सिलेबस के हिसाब से दो सब्जेक्ट अब नहीं रहने वाले। अकाउंट्स आपका रहेगा, मैथ्स में थोड़े बहुत चेंजेस हो गए, नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। बट दोस्तों आपके अटेम्प्ट के लिए 2024 तक कुछ नई नई बातें आएगी, तो आपने अभी अगर पढ़ना भी शुरू करना है तो आप अकाउंट्स पढ़िए, आप मैथमेटिक्स पढ़िए थोड़ा बहुत, और लॉ का वो पोर्शन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट वगैरह, लेकिन बहुत ज्यादा टाइम आपने फिलहाल CA foundation पे क्यों नहीं देना चाहिए उसका मैं आपको रीजन बताता हूं। अब ध्यान से सुनिए यहां से आगे।
देखो दोस्तों, आपका करीब करीब मार्च के बाद अप्रैल से ट्वेल्थ कॉलेज में शुरू हो जाएगा। वैसे क्लासेस में तो हम बहुत जल्दी शुरू कर देते हैं, कॉलेज का जर्नी अप्रैल से शुरू हो जाएगा, अप्रैल तेईस। आपका Board Exam आने वाला है यहाँ पे Feb 2024। अब सब चीजें कंसिडर करना पड़ते वक्त जो आप कर रहे हो उस चीज को ध्यान में रखो, क्योंकि Feb 24 में आपका Board Exam आने ही वाला है, Feb और मार्च में। तो अब जो मैं बता रहा हूं, अगर आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड में अकाउंट्स जो आपको दिया हुआ है इसको अगर आप अच्छे से पढ़ते हो तो CA foundation के कितने चैप्टर कवर होते हैं सर? आपका बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट अगर आप इलेवेंथ में अच्छे से करते हो as it is CA foundation का चैप्टर है। आपने जर्नल किया है, लेजर किया हुआ है, सब्सिडियरी बुक्स पढ़ा हुआ है, बेसिक कंसेप्ट जो पढ़े, बिजनेस एंटिटी, कंजर्वेटिज्म, ये सारे कंसेप्ट को लेके दो से तीन चैप्टर हो जाते हैं अगर मैं यूनिट वाइज बात करूं तो। आपका रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर जो इलेवेंथ का चैप्टर है CA foundation को है। आप लोगों का डेप्रिसिएशन ये वाला चैप्टर जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड को है अगेन CA foundation को है। तो अगर कोई स्टूडेंट इलेवेंथ को बहुत अच्छे से समझते हैं और साथ में मैं कुछ बुक्स, रेफरेंस बुक आपको बताऊंगा, मॉड्यूल में से पढ़ना ही चाहिए, लेकिन आप इलेवेंथ को जस्टिस देते हो ना सर और मैडम, तो आप लोगों का फर्स्ट मॉड्यूल जो है CA foundation का अराउंड थर्टी परसेंट तो हो ही जाता है, twenty five to thirty percent. Okay, अब आप ट्वेल्थ में जाओगे, यहाँ पे ये जर्नी आपका यहाँ पे चालू होगा, तो बहुत बच्चों का सवाल रहता है सर ट्वेल्थ और CA foundation का कोई रिलेवेंस है क्या? इतने महीने हम बारहवीं तो करेंगे और CA foundation भी करना है, वो भी बताता हूँ। ट्वेल्थ अकाउंट्स के जैसे कि एनपीओ एक चैप्टर है, नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, आपको CA foundation को है। बिल ऑफ एक्सचेंज एक चैप्टर है, आपको CA foundation को है। कंपनी अकाउंट चैप्टर है, आपको CA foundation को है। दोस्तों बहुत सारी बातें, फाइनल अकाउंट एक चैप्टर है, आपको CA foundation को है। तो अगर हम इलेवेंथ ट्वेल्थ अकाउंट अच्छे से कर रहे हैं, साइमल्टेनियसली आपका बेस CA foundation का बन ही रहा है। साथ में आपको ऐसा क्लास चाहिए जो बहुत ज्यादा बर्डन ना दे, आपको स्मार्ट तरीके से पढ़ाए। तो बहुत ज्यादा लोड दे दिया, इतना करके आओ तो घर पे आप पेरेंट्स के सामने तो पढ़ते हुए दिखोगे, बट बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं झेपता, फिर वो ना सिर्फ बस ऐसे मेहनत का काम हो जाता है ना, दिमाग में चीजें कंसेप्चुअल जाती ना कुछ समझता है। आपको मैं आगे टाइम टू टाइम वीडियो लाते रहूंगा, वो कनेक्टिविटी दिखाऊंगा कि दोस्तों आप कैसे अपने बोर्ड में भी एक्सीलेंट मतलब अच्छे मार्क्स ला सकते हो और आपके CA foundation के जर्नी में, क्योंकि क्यों ऐसे करना है सर, आपको मई तक, मई के बाद चीजें सॉर्टेड हो जाएगी, सब पता चल जाएगा क्या एक्चुअली कोर्स अपडेट हो चुका है और आपका सही पढ़ाई तब चालू होगा। दोस्तों लॉ अल्टुगेदर न्यू सब्जेक्ट है। मैथ्स जिनका इलेवन ट्वेल्थ होगा, बहुत सारे मैथ्स में भी कॉमन चैप्टर है दोस्तों, मैं एक सेपरेट वीडियो बड़ा बनाऊंगा उसमें। लेकिन आप ध्यान से सुन, सो, सोचिए, आपको नवंबर, दिसंबर, जैन और फेब ये जो महीने हैं ना, यहाँ पे CA foundation पे टाइम कम करना पड़ेगा। तो इसीलिए आप जो भी क्लास में हो, क्लास नहीं लगा रहे हो बेटा, यहाँ तक अक्टूबर तक ही आपको, मतलब ये जो मंथ जर्नी है ना, जनवरी टू अक्टूबर, करीब करीब 8 से 9 या 10 महीने आपको पढ़ना है CA foundation अच्छी। फिर आपके Board Exam, फाउंडेशन की पढ़ाई कम होगी और उसके बाद मार्च के बाद आप लोगों को अप्रैल, अगर मई में एग्जाम है तो तुरंत एक डेढ़ महीने में आपको पेपर में जाना है। तो जो बच्चे बहुत रिलैक्स है, क्योंकि बहुत बच्चों को समझ इतनी नहीं होती, उनका पैशन होता है, अच्छी बात है कि हमें सीए कर लेना है सर, और क्योंकि हमारे साथ के बच्चे पढ़ते हैं या कॉलेज इतना टाइम इतना पढ़ रहे हैं, तो हमको वो थोड़ा है ना कंपटीशन होता है कि यार वो कर रहा है तो मैंने भी करना चाहिए। हम वो उड़ी तो मार देते हैं लेकिन अपने स्ट्रेंथ को नहीं पहचान पाते हैं। आपको अभी से कम से कम 6 से 8 घंटे पढ़ना पड़ेगा सर, और वो स्मार्ट स्टडी करो। ऐसा नहीं कि होमवर्क करते बैठे 8 घंटे, नहीं, वैसे नहीं चाहिए। अगर आप स्मार्ट स्टडी करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपका मई 24 क्रैक करना बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आप सिर्फ CA foundation नहीं कर रहे हो, आपके बीच में इलेवेंथ के एग्जाम आएंगे, आपके बोर्ड के एग्जाम आएंगे, और जब जब एग्जाम आएंगे तब तक तो आप पढ़ाई CA foundation की पढ़ाई से ब्रेक लोगे ही। तो ये तो एक जर्नी बताना था कि आपके पास बहुत महीने नहीं बचे हुए हैं, शुरू कीजिए, लेकिन सिर्फ कोई भी चीज को सोच समझ के कीजिए। आपका पैसा वेस्ट नहीं हो रहा है ये ध्यान में रखिए। सिर्फ डिसीजन लेना, क्योंकि पेरेंट्स बहुत मेहनत करते हो पैसा कमाने के लिए, है ना। फ्लो में आके मेरा दोस्त कर रहा है तो मैं कर लूंगा, नहीं सर। आजकल तो ठीक है, ये चीजें मैं अभी एक ही वीडियो में सब नहीं बताऊंगा, लेकिन मेरा एक कहने का मतलब ये सर, आपका इकोनॉमिक्स ये सब्जेक्ट भी ट्वेल्थ इकोनॉमिक्स के जो चैप्टर है 3 से 4 as it is CA foundation को है। तो आपको पढ़ाते वक्त अगर वो लिंक कोई करा के देना, मैक्सिमम क्लास वाले नहीं कराएंगे, क्योंकि उनको पता है कि सर इतना हम 20,000 25,000 एक सब्जेक्ट का फीस ले रहे, 15,000 ले रहे, कैसे गए। बट एनीवेज दोस्तों, आप लोगों को सही ढंग से मैं गाइडेंस देते रहूंगा। अगर आप ये करने वाले बच्चे हो, इलेवेंथ Commerce में हो, जरूर इस चैनल से जुड़ जाइए। टाइम टू टाइम मैं आपको अपडेट दूंगा, और भी आपके कुछ सवाल रहेंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछे। आप नासिक में हो तो एक बार आइए, है ना, कि गाइडेंस लीजिए, उसका कोई चार्जेस नहीं है। आपके पेरेंट्स के साथ आइए, मैं आपको गाइड करूंगा। आप अपने टेलीग्राम चैनल और एप्लीकेशन से जुड़ जाइए। बाकी सारी बात है, क्योंकि नॉलेज और गाइडेंस ये रहा तो सक्सेस डेफिनेटली मिलता है, बट गाइडेंस, प्रॉपर गाइडेंस देने वाले लोग बहुत कम है, बस लोग अपना फायदा देखते हैं। तो आपको यहाँ पे अनबायसली सारी चीजें ही बताई जाएगी, बस आपको हम तक पहुंचना पड़ेगा। चलो, thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।